अचानक का समय चल रहा है, अचानक बातें आती हैं। घर में हर एक के पास शक्ति नहीं होती है, एक को शक्ति कमा के रखनी पड़ेगी। ये अभी अचानक का युग खत्म नहीं होने वाला है, ये हो सकता है कि ये और ज़्यादा बढ़ने वाला है। इसीलिए जैसा समय, जैसा माहौल, वैसी तैयारी करनी चाहिए, वैसी तैयारी रखनी चाहिए। और आजकल बहुत बड़ी बातें होने की ज़रूरत नहीं है लोगों को परेशान होने के लिए, छोटी-छोटी बातों में भी परेशान हो रहे हैं क्योंकि शक्ति कम है। तो इसलिए अपने आप को जिम्मेवार बनाओ कि मैंने अपने घर का क्या बनना है। बोलिए टाइटल, मैं कौन हूँ अपने घर का? शक्ति स्तंभ। सब बोलेंगे मैं अपने परिवार का, पूरा लाइन बोलो, मैं अपने परिवार का शक्ति स्तंभ। बच्चा परेशान है, हम कैसे रहेंगे? बच्चा परेशान है, हम कैसे रहेंगे? ये नहीं कहना बच्चा परेशान है तो मैं परेशान होंगी ही ना। अगर आप हुए फिर इसको याद रखना, इसलिए करना होता है, करेंगे ना तो ये यहाँ रिकॉर्ड हो जाएगा कि बच्चा परेशान है, मैं परेशान हुई तो क्या होगा। ये यहाँ बैठे ये लगता है हाँ हाँ राइट राइट, लेकिन इसको घर में प्रैक्टिस करना होगा। इस समय बहुत ज़्यादा बड़ी बातें होने की ज़रूरत नहीं है, लोग छोटी-छोटी बातों में भी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं क्योंकि शक्ति कम है। तो समय वो आया है, हमें अपने घर की वाइब्रेशन को क्या करना है, ऊपर उठाना है। एक समय था हमें घर को बड़ा बनाना था, हमने किया। फिर एक समय आया हमें अपने घर को सुंदर बनाना था, हमने वो भी किया। अब समय आया हमें अपने घर को शक्तिशाली बनाना है। सुंदर तो बन गया, अब सुकून और शक्ति लानी होगी, नहीं तो सुंदर मकान जरूरी नहीं है कि खुशी दे रहे हैं। बच्चों को पढ़ाई तो दे दी लेकिन शक्ति नहीं दी, तो फिर तो फिर जब वो परेशान होंगे तो उनका ध्यान कौन रखेगा? और शक्ति वो एक ही चीज़ है जो पैसों से खरीदी। किस किस को साक्षी होकर देखो, किसको लगता है हमारे बच्चों को शक्ति की ज़रूरत है? शक्ति मतलब सहन शक्ति, झुकने की शक्ति, बातों को ख़त्म करने की शक्ति, इस शक्ति की ज़रूरत है। किस किस को लगता है हमारे बच्चों को ज़रूरत है?
तो परिवार की जिम्मेवारी क्या होती है? परिवार की जिम्मेवारी क्या होती है? परिवार की जिम्मेवारी ये होती है कि जब हमारे घर में किसी चीज़ की ज़रूरत है तो हमें वो चीज़ लानी पड़ेगी। ये समय वो चल रहा है, अगर आप अपने मन की स्थिति को ऊपर नहीं लेकर जाएंगे, सिर्फ वातावरण ही आपके मन की स्थिति को नीचे लेकर आएगा। क्योंकि हवा क्या हो रही है, हवा क्या होती जा रही है, दूषित होती जा रही है। तो मन की स्थिति अपने आप नीचे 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 जाएगी, अनलेस हम उसको कैसे लेके जाएंगे, ऊपर लेकर जाएंगे। तो रोज उसको ऊपर लेकर जाना है। तो एक, लोगों की गलतियां ऐसे लेनी नहीं। दूसरा, अपने जीवन में शुक्राना शब्द पक्का कर लो। हर बात के लिए क्या कहेंगे? शुक्रिया। सुबह सुबह उठकर सबसे पहला संकल्प क्या करेंगे? शुक्रिया। यहां से शुक्रिया नहीं, इसे बोलने के लिए शुक्रिया नहीं, फील करते हुए कि शुक्रिया। क्योंकि जितनी बार हम शुक्रिया कहते हैं, परमात्मा को शुक्रिया, लोगों का शुक्रिया, मन और शरीर का शुक्रिया, चीजों का शुक्रिया, प्रकृति का शुक्रिया। देखो लाइट कितनी अच्छी है, कितनी आराम से सेट हो गई, उसके बाद शुक्रिया किया नहीं किया, लेकिन थोड़ी सी हिली तो सबने ऐसे कैसे ऐसे कैसे ऐसे कैसे। जब ठीक नहीं होता कुछ, हम संकल्प करते रहते हैं। जब सब सही है हम शुक्रिया नहीं करते। शिकायत करना स्वाभाविक है, शुक्रिया करना वो क्या, लाइट ठीक चल रही है उसमें क्या शुक्रिया करना, वो तो ठीक ही चलेगी। नहीं, उसका शुक्रिया, उसका शुक्रिया। तो जितनी बार हम शुक्रिया करेंगे क्या होती जाएगी ये बैटरी। और जितना ज्यादा शुक्रिया की वाइब्रेशन पर अपने को चलाएंगे, बातों में शिकायत अपने आप क्या होने लगेगी, खत्म। अपने आप, अपने आप एडजस्ट करने की शक्ति, सहन करने की शक्ति अपने आप बढ़ जाएगी। क्योंकि हम सारा दिन क्या कर रहे हैं, शुक्रिया। किस किस का शुक्रिया? जो लोग हमारे साथ अच्छा करते हैं उनका शुक्रिया, जो हमारा ध्यान रखते हैं उनका शुक्रिया, जो हमारा सम्मान करते हैं उनका शुक्रिया, जो हमारा अपमान करते हैं उनका। मैंने तो नहीं बोला ये बात, आपने ऐसे ही बोला या सुन के बोला या बिना सुने बोला? जो हमारा अपमान करते हैं उनका शुक्रिया, उनका शुक्रिया। क्यों उनका शुक्रिया? क्यों उनका शुक्रिया? अगर सब लोग हमारी महिमा करते रहे तो हमारा ईगो कहाँ जाएगा?
जो हमें नीचे ले आते हैं थोड़ा सा अच्छे से, उनका तो बहुत बहुत शुक्रिया। जो मेरे अंदर सहन शक्ति बढ़ाते हैं उनका तो बहुत बहुत शुक्रिया। जो मेरे अंदर क्षमा करने की शक्ति को बढ़ाते हैं उनका तो बहुत बहुत शुक्रिया। कितना शुक्रिया। जो अच्छा कर रहे हैं उनका कम शुक्रिया किया तो चलेगा, लेकिन जो ऑपोजिट कर रहे हैं उनका बहुत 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 शुक्रिया, क्योंकि वो आत्माएं हमारे अंदर की शक्ति को क्या करती हैं, इमर्ज करती हैं, जो हमें भी नहीं पता होता कि हमारे पास वो शक्ति है। तो एक चीज, गलती का चिंतन नहीं, इवन परिस्थिति में से गलती का चिंतन नहीं करना, परिस्थिति में से भी गलती का चिंतन नहीं करना। व्यक्ति को दुआ देना बहुत अच्छे हैं और परिस्थिति को दुआ देना कि इसमें कल्याण है। हर परिस्थिति को वार करो, सबसे पहले एक ऐसी उसके ऊपर दुआ दो कि परिस्थिति छोटी हो जाए और हम किधर हो जाएं, हम उसके ऊपर हो जाएं कि इसमें कल्याण है। बोलिए एक बार, कर सकेंगे आप ये कल से? तीन दिन करना है सिर्फ ये दो मंत्र। व्यक्ति के लिए बहुत अच्छे हैं और परिस्थिति के लिए इसमें कल्याण है। अभी बाहर गए, कोई चीज टूटी, टूटते क्या बोलेंगे? ये बहुत आसान है। इसका मतलब ये नहीं तोड़नी है जाके, हम कहते वो ऐसे कैसे टूटी तो बोले कल्याण। ध्यान रखेंगे, संभाल कर चलेंगे, लेकिन कई बार आप कितना भी ध्यान रख लो, कितना भी संभाल लो, कोई ना कोई चीज टूट जाती है, कोई ना कोई चीज गुम जाती है। लेकिन चीज टूटी है, सिर्फ चीज टूटी है, मुझे किसको नहीं तोड़ना। लेकिन हम कहते हैं टूटी कैसे, लेकिन लेकिन ये टूटी कैसे, ये किसने तोड़ी, ये किसने यहाँ रखी थी, यहाँ क्यों रखी थी, वहां क्यों नहीं रखी थी, किस करते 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 किसकी शक्ति घट रही है, ये याद रखना है। और याद रखने के लिए सिर्फ एक आसान तरीका, तुरंत बोलो इसमें भी कल्याण है, कुछ नया आना था, बस खत्म, फुल स्टॉप। शक्ति गंवानी नहीं, शक्ति गंवानी नहीं। वो चीज पैसों से खरीदी गई थी, पैसों से वापस आ जाएगी। ये जब शक्ति जाएगी तो सारे पैसे मिलकर इस शक्ति को नहीं ला सकते। जब आप अपने बच्चों को देखेंगे परेशान, डरे हुए, आप कितना भी पैसा खर्च कर लीजिए, वो पैसा शक्ति नहीं ला सकता उस टाइम पर।
तो इसलिए इस शक्ति को क्या करना है, इस शक्ति को क्या करना है, संभाल के रखना है। तो बाहर गए, कोई चीज टूटी, क्या बोलेंगे? अभी यहाँ बोलोगे तब जाके वहां कुछ होगा, कोई तो प्रैक्टिस तो करें थोड़ी सी। टूटेगी तो क्या बोलेंगे? बाहर गए, गाड़ी को डेंट लगा तो क्या बोलेंगे? याद रखना, सिर्फ गाड़ी में डेंट लगा है, सिर्फ गाड़ी में डेंट लगा है, गाड़ी की डेंट के लिए शक्ति नहीं गंवानी है। यही तो हम ध्यान नहीं रख रहे और इसलिए हम इतनी छोटी छोटी चीज़ों में भी कितनी ज़्यादा शक्ति गंवा देते हैं। इसमें भी कल्याण है कि इससे ज़्यादा तो लगा नहीं। पूरी गाड़ी भी टूट जाए तो भी हम कहते हैं इसमें भी कल्याण है, हमें तो कुछ हुआ नहीं। हमें भी कुछ हो जाए तो हम कहते हैं इसमें भी कल्याण है, शरीर में तो बैठे हैं अभी तक। और शरीर को छोड़ दिया तब भी कहते हैं इसमें भी कल्याण है, टूटे फूटे शरीर में क्या रहना था, अच्छा है इससे अच्छा नया शरीर लेंगे। कोई सीन ऐसी है ही नहीं जिसमें कल्याण नहीं है। सिर्फ कल्याण देखने का दृष्टिकोण चाहिए और उसके लिए सहज तरीका, सिर्फ बोलते जाओ इसमें भी कल्याण है, इसमें भी कल्याण है, इसमें भी कल्याण है। हम सब ने अपने घर पे वो गीता सार टांग के रखा हुआ है, उसमें क्या लिखा है? उसमें लिखा है जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। और हम सारा दिन क्या बोलते हैं, ऐसे कैसे हुआ, अब क्या होगा। तो फिर वो टंगा तो है लेकिन वो यहाँ नहीं टिका है। ठीक है, कल्याण कौन कौन तीन दिन ये प्रैक्टिस करेगा? हर चीज में कल्याण। आज रात को खाने में नमक डालना भूल गए, इसका मतलब ये नहीं आप फीका खाओ, आपको नमक डालना है आप नमक डालो, लेकिन नमक डालने से पहले दस व्यर्थ संकल्प नहीं करने हैं। सिर्फ नमक कम है, शक्ति नहीं गंवानी। इस चीज को थोड़े दिन प्रैक्टिस करेंगे ना तो अपने आप ध्यान कहाँ रहना शुरू हो जाएगा? शक्ति। इस शक्ति को बढ़ाना है और इस शक्ति को बढ़ाने का सबसे सहज तरीका सही सोच, सही शब्द और सही कर्म। हर कर्म से हमारा भाग्य बनता है। किससे भाग्य बनता है? हर कर्म से हमारा भाग्य बनता है। सबसे पहला कर्म, सबसे पहला कर्म जिसका हमें ध्यान रखना है वो है घर में आने वाला धन।
घर में आने वाला धन। चार शक्ति होती है, रिपीट करेंगे। धन, बोलिए, धन से खरीदेंगे अन्न, जैसा अन्न होगा वैसा मन, और जैसा मन होगा वैसा तन। चार कौन से ऑर्डर में गए? धन, अन्न, मन और तन। अब इनको सबको ठीक रखना है तो पहले कौन सा ठीक रहना पड़ेगा? धन। कलयुग में ज्यादा फोकस किस पर हो गया? कितना कमाते हैं। कितना कमाने से धन आएगा, धन से सामान आएगा। कैसे कमाते हैं, कौन सा ज्यादा जरूरी है, कितना कमाते हैं या कैसे कमाते हैं? हम कभी एक दूसरे से पूछते हैं कैसे कमाते हैं, कहते हैं कितना कमाते हो। इतना सबने फोकस किया कितना कमाते हो कितना कमाते हो कि वो ही सबकी प्रायोरिटी बन गया कि कितना कमाते हो। एक सेकंड में मैं आत्मा शरीर छोड़ूंगी तो जितना भी कमाया होगा क्या हो जाएगा? पीछे रहेगा। जैसे कमाया होगा, बोलिए बोलिए, जो कमाया होगा वो पीछे रहेगा, कैसे कमाया होगा। और जीते हुए भी जो कमाया होगा वो साधन देगा, जैसे कमाया होगा वो सुकून देगा। पैसा सुकून नहीं दे सकता है। अगर पैसा सुकून देता होता तो फिर समाज में स्पष्ट दिखाई देना चाहिए कि जिसके पास जितना जितना ज़्यादा धन उतना ज़्यादा खुश। ऐसा तो कोई कनेक्शन नहीं है बिल्कुल भी। पैसा सामान दे सकता है, पैसा सुकून नहीं दे सकता है। तो सुकून कैसे आएगा? पैसा कमाने का तरीका। आज सुबह ही भाई साहब यहाँ बैठे होंगे इस हॉल में, कहते हैं हम कभी छुट्टी नहीं लेते, हम सात दिन काम करते हैं, बिजनेस ही इतना ज़्यादा है। आप में से कोई और भी है जो सातों दिन काम करते हैं? हाथ उठाइए प्यार से, उठा लो उठा लो उठा लो उठा लो, अच्छे से उठा लो। सात दिन।
हमेशा याद रखना है, भले मन सारा दिन उमंग में रहे, उत्साह में रहे, खुश रहे, तो काम काम नहीं लगता, लेकिन सिर्फ मन को आराम नहीं देना होता छुट्टी लेकर, इस शरीर को आराम देना होता है। एक मशीन है, वो मशीन को भी बीच में थोड़ी देर के लिए क्या करना पड़ता है, बंद करना पड़ता है। आजकल जो अचानक अचानक बातें आ रही हैं तो फिर डॉक्टर से पूछते हैं, भाई ये अचानक अचानक इतना क्यों होता है ये सब कुछ? तो कहते हैं लोग भाग रहे हैं, लोग अब चल नहीं रहे हैं, लोग क्या कर रहे हैं, भाग रहे हैं। कुछ देर भागना ठीक होता है, लेकिन अगर कोई भागता ही जाए, भागता ही जाए, भागता ही जाए और रेस्ट ना दे, तो ये शरीर एक मशीन है। तो हमेशा याद रखना, वो सारा पैसा जो हम हफ्ते में आठ दिन काम करके भी कमाएंगे, वो सिर्फ इलाज पे खर्च हो सकता है, वो सेहत नहीं ला सकता है। तो अपने जीवन में संतुलन, संयम, लाइफस्टाइल, जीवन शैली, ऐसा कोई कर्म न करें जिससे जब कुछ हो तो हम कहेंगे ओ हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था, हमें ऐसा करना चाहिए था। तो धन क्या कर सकता है, धन क्या नहीं कर सकता है, उसकी लिस्ट अपने आप बनानी होती है, अपने आप। भैया जी नहीं, ये भी हमारा नया संस्कार है आजकल, सबकी फोटो फोटो खींचने सारे दिन ऐसे। एक ने शुरू किया, अब हम सारे ही करते रहते हैं। और अब हमारे हाथ में कैमरा आ गया ना सबके, तो हम सारा दिन फोटो खींचते हैं। क्यों खींचते हैं फोटो? हमने कभी रुक कर अपने आप से पूछा हम क्या करते हैं इन सब फोटो का, हम क्यों खींचते हैं इतनी सारी फोटो? फिर उसको बाद में ऐसे देखते रहते हैं, क्या होगा उसको देखने से, ऐसे देखते रहते हैं फोटो, ऐसे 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 ऐसे। रिकॉर्डिंग यहाँ हो रही है, यहाँ की रिकॉर्डिंग कुछ नहीं, यहाँ रिकॉर्डिंग हो रही है। हर सीन में कुछ हो रहा है, घर पे फंक्शन हो रहा है, कुछ लोग हैं, हर सीन में एक एनर्जी होती है, एक वाइब्रेशन होती है, उस वाइब्रेशन को रिकॉर्ड करना है। हम सारा दिन फोन लेकर उसको सीन को फोटो खींचते रहते हैं, सीन खत्म हो जाएगा, फोटो भी खत्म हो जाएगी, लेकिन वो जो वाइब्रेशन हम रिकॉर्ड कर सकते हैं और दूसरे को वो वाइब्रेशन दे सकते हैं, लेकिन क्योंकि सब कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, इसलिए हम भी कर रहे हैं। आज से कहो मुझे कोई फोटो नहीं चाहिए, बोलिए जरा, बोलो, बोलेंगे तो कुछ होना शुरू होगा उसके बाद। मुझे क्या फोटो चाहिए, क्यों फोटो चाहिए? इतना अच्छा यहाँ सारा कुछ छप रहा है। और वैसे भी कभी भी पीछे मुड़कर कुछ याद नहीं करना चाहिए। हमेशा कौन से क्षण में रहना चाहिए? जो क्षण अभी है, शक्ति उसी क्षण के अंदर है। पीछे के क्षण को जाकर देखकर क्या होने वाला है? खत्म हो गया वो क्षण, it's over, finished हो गया। उसको याद करके हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? या तो वो क्षण बहुत अच्छा था तो हम कहते हैं ओ वो वाला क्षण बहुत अच्छा था, या वो हम कहते हैं वो वाला क्षण अच्छा नहीं था। दोनों में मन की स्थिति किधर जाने वाली है? दोनों में मन की स्थिति किधर जाने वाली है? नीचे। हमारी शक्ति एक ही क्षण पर है, वो कौन सा क्षण है? अभी, अभी। तो बोलिए मुझे कोई फोटो नहीं चाहिए। बोलते ही नहीं करेंगे कैसे फिर आज से? बोलो मुझे कोई फोटो नहीं चाहिए, ये मेरा संस्कार नहीं है। एक जना करेगा, एक को देखकर दूसरा करेगा, दूसरे को देखकर तीसरा करेगा, एंड बहुत जल्दी हमारा संस्कार बदल जाएगा। सीन को एंजॉय करना चाहिए, सीन की वाइब्रेशन को अनुभव करो, सीन में अच्छी अच्छी वाइब्रेशन दो। आजकल तो जो नॉर्मल फंक्शन भी होते हैं ना, कोई फंक्शन है उसमें भी कुछ नेचुरल नहीं रहता, क्योंकि हर चीज़ कैमरा के लिए करते रहते हैं, नेचुरली खत्म हो गया। तो नेचुरल एनर्जी, नेचुरल इमोशन। अभी स्टेज पर भी आते हैं, भाई फूल देने हैं तो फूल देते हैं, लेते हैं, नहीं जी आप उस तरफ देखो क्योंकि हम उसके लिए फूल कर रहे हैं। इसका क्या मीनिंग है? हमको बाद में देखना है कि हमने फूल लिया दिया, नहीं, हम एक दूसरे से मिल रहे हैं तो मिलना है, फूल की भी जरूरत नहीं है, हम एक दूसरे से मिल रहे हैं। अपनी एनर्जी दूसरे को दो, दूसरे की एनर्जी महसूस, वो सब साइड पे, चलो आप उस तरफ देखो, हमको फोटो खींचना है। और बाई चांस अगर कभी-कभी होता है किसी का फूल ले लिया लेकिन फोटो नहीं खींची, वो वापस फूल उठाते हैं, बोलते हैं अभी वापस लो आप। अभी क्यों हंसी क्यों आ रही है? क्योंकि साक्षी होकर बैठकर देख रहे हैं तो दिखता है हम क्या करते हैं, क्या करना है हमें उस फोटो का। हमें कल दूसरों को दिखानी है कि हमने फोटो फूल। एक करता है, दूसरा करता है, दूसरे को देखकर तीसरा करता है, और बहुत जल्दी हम सब करना शुरू कर देते हैं। हम संस्कारों को बदलेंगे। जिस संस्कार में शक्ति घटती है वो मेरा संस्कार नहीं, क्योंकि वो चीज़ हमें नेचुरल से क्या करती जा रही है, दूर। हर चीज़ में, हर फंक्शन में भी नेचुरल नहीं रहते, सिर्फ पोज करते रहते। एक्टर थोड़ी है हम, एक्टर का रोल ये होता है कि सारा दिन कैमरा के लिए पोज करना। हम कोई एक्टर है? हमारा रोल थोड़ी है। हम अपने परिवार के साथ एक त्योहार मना रहे हैं, हम अपने परिवार के साथ एक फंक्शन सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसकी एनर्जी को एक्सपीरियंस करना है, क्योंकि वो यहाँ रिकॉर्ड होगी, अनुभव रिकॉर्ड होगा ना, फोटो तो नहीं रिकॉर्ड होगी। तो हमें नहीं चाहिए ना आज से फोटो, आज जाके फोन की सारी फोटो डिलीट कर देना। सच्ची में उसमें कुछ नहीं है, जहां है उसको इम्पोर्टेंस देते नहीं हो, जहां कुछ नहीं है उसको ऐसे पकड़ के रखा है इतना संभाल के, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। वो इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट कौन सी रिकॉर्डिंग है? यहाँ, यहाँ क्या रिकॉर्ड हो रहा है। तो हम धन कितना कमाते हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन हम कैसे कमाते हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जितना कमाया साधन आए, जैसे कमाया सुकून आएगा। तो कैसा धन कमाना चाहिए? कैसा धन कमाना चाहिए? सबसे पहले ये अटेंशन रखें कि जो हम बना रहे हैं, जो हम दुनिया को दे रहे हैं, उससे दुनिया को सुख मिले। अरे क्लियर ये बात? मेरा धन किसी को तकलीफ देकर नहीं आना चाहिए। सपोज मैंने कोई ऐसी चीज बनाई जिसके लिए लोगों की सेहत के लिए अच्छी नहीं है वो, ठीक है, मैंने कोई ऐसी चीज बना रहा हूँ, वो मेरा बिजनेस है जो लोगों की सेहत के लिए अच्छा नहीं है। मैं धन कमाता गया, लेकिन लोगों को क्या मिलता गया उसकी वजह से? बीमारी, बीमारी। तो ऐसा धन हमारे घर नहीं आना चाहिए, ऐसा धन हमारे घर नहीं आना चाहिए। तो सबसे पहली चीज, जो हम काम कर रहे हैं, जो हम व्यापार कर रहे हैं, वो समाज को देने वाला होना चाहिए कि ये समाज के अच्छे के लिए ये चीज है। लेकिन अच्छा उनका हो रहा है कि नहीं, मुझे क्या फर्क पड़ता है, मेरा अच्छा होना चाहिए। एनर्जी कैसे हो गई? बिजनेस भी ऐसे नहीं करना होता। बिजनेस भी कैसे करना है? बिजनेस भी ऐसे करना है। जब बिजनेस भी ऐसे करेंगे तो व्यापार भी सेवा होगी। सेवा सिर्फ चैरिटी नहीं होता है कि मैंने दान किया तो वो सेवा है। व्यापार भी सेवा होगा अगर हमारा लक्ष्य लोगों को देने का होता है। तो पहला, हमारा बिजनेस है कौन सी चीज़ का?
सपोज किसी का रेस्टोरेंट का बिजनेस है, खाना खिला रहे हैं सबको, तो फिर ऐसा खाना बनाओ जो उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, ऐसा खाना बनाओ जो वो अपने घर में वैसी वाली चीज़ें डाल के बनाते हैं। लेकिन अगर हम सोचेंगे हम इसमें से कितना कमाएंगे, तो हम तो उनके खाने में से कट ही करते जाएंगे, ये चीज़ हटाओ, इसकी ज़रूरत नहीं, इसकी जगह ये वाली। इंटेंशन, कर्म के पीछे की भावना, इंटेंशन क्या है, धन उस इंटेंशन से आएगा। तो आज से व्यापार की डायरेक्शन भी कैसे रखनी है, ऐसे नहीं करनी, कैसे वाली करनी है, मुझे सबको देना है, मुझे सबको सुख देना है, मुझे सबको सेहत देनी है। देने की इंटेंशन हमें यहाँ लेकर जाती है, ये वाली इंटेंशन हमें कहाँ लेकर जाती है, नीचे लेकर। तो सबसे पहले वो कि मेरा काम है कौन सा, दूसरा काम करने का तरीका, काम करते हुए भी अपने से ज़्यादा दूसरों के बारे में सोचना है, जो हमारे साथ काम कर रहे हैं उनके बारे में सोचना है। उनको डांटा, उन पर चिल्लाया, उनसे काम करवाया, धन कमाकर घर लाया, लेकिन वो धन में क्या आया, धन में क्या आया, उनका दर्द तो लगा ना। किसी को मैंने जोर जोर से डांटा, ऐसे थोड़ी काम करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, उसने काम कर दिया डांट खा के, लेकिन मन से तो वो दुखी है ना। तो वो सारा दिन दुखी रहा काम करते हुए, लेकिन उसने जो काम किया उससे मेरे घर शाम को धन आ गया। लेकिन उस धन में कौन सी एनर्जी आई? उसके दुख की एनर्जी आई। डिसिप्लिन करना है, सबको अच्छे से नियम अनुसार चलाना है, लेकिन चिल्लाकर नहीं चलाना है। संयम, लेकिन अपमान नहीं। कर सकते हैं इतना ध्यान? कर सकते नहीं कर सकते? करना चाहिए नहीं करना चाहिए? धन में किसी का दर्द लगा हुआ होना नहीं चाहिए। इसीलिए धन को किसका दर्जा दिया जाता है? धन को देवी का दर्जा दिया जाता है। और देवी के हाथ कैसे हैं? श्री लक्ष्मी जी के चारों हाथ कैसे हैं? सब देने वाले आते हैं। मतलब धन की भी शक्ति कैसे दिखाई है? ऐसे दिखाई है, ऐसे वाली नहीं दिखाई है, ऐसे। वो धन है, कमा रहे हैं, लेकिन तो भी उसकी शक्ति कैसे दिखाई? ऐसे दिखाई। श्री लक्ष्मी जी को कैसे दिखाया? कमल पुष्प के ऊपर दिखाया। कमल पुष्प के ऊपर दिखाना मतलब कीचड़ में रहेंगे, लेकिन फिर भी उस कीचड़ से कैसे होंगे? ऊपर होंगे। पवित्र जीवन, व्यापार पवित्र होना चाहिए।
ये गफलत कभी नहीं करनी कि अपने आप को कहा बिजनेस है, थोड़ा बहुत तो थोड़ा बहुत तो थोड़ा बहुत जितना करेंगे कर्म तो वो अपना ही बनेगा। थोड़ा बहुत हम करेंगे फिर थोड़ा बहुत वापस भी आएगा, क्योंकि हर कर्म का परिणाम तो आना ही आना है। हम जो धन पे धन कमा के लाते हैं उससे हम क्या क्या खरीदते हैं? सबसे पहले जिस मकान में हम रह रहे हैं वो उस धन से आता है। तो फंडामेंटल एनर्जी, जिस घर में मेरा पूरा परिवार रहने वाला है वो धन से आ रहा है। हर चीज जिस पर बैठेंगे, जिस पर सोएंगे, जिसको यूज करेंगे, वो उस धन से आने वाली है। बच्चों की पढ़ाई की फीस देंगे वो उस धन से आने वाला है। बाकी अन्न खाएंगे वो उस धन से आने वाला है। सब कुछ तो हमारे चारों तरफ उसी धन से आता है। तो उस धन की खुशबू कैसे होनी चाहिए? उस धन की खुशबू कैसी होनी चाहिए? उसमें दुआएं होनी चाहिए सबकी। करें अटेंशन इतना या नहीं करना है? करें अटेंशन। उस धन में क्या होना चाहिए? खुशबू आनी चाहिए उस धन से दुआओं की, तब उस धन को श्री लक्ष्मी का दर्जा दिया जाता है। तो कितना कमाना नहीं, कैसे कमाना, उस पर अंडरलाइन करना है। कितना कमाने से साधन, कैसे कमाने से सुकून, खुशी, आनंद। इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि कोई आपके पास कुछ लेने भी आए तो आप उसको बोलो नहीं आपकी इसकी ज़रूरत नहीं, आप मत लो ये, आप छोड़ दो, ये बहुत महंगा है आपके लिए, आप ये दूसरा वाला लो। करना चाहिए नहीं करना चाहिए? ये भी बोलने की हिम्मत होनी चाहिए, आप मेरे से मत लो, आपको जो चाहिए ना वो दूसरी दुकान पर है, आप उधर से ले लो, आपके बजट में वहाँ वाला बेटर फिट होगा। करना चाहिए नहीं करना चाहिए? ऐसे करेंगे तो बिजनेस चलेगा नहीं चलेगा? चलेगा कि नहीं चलेगा? नहीं चलेगा ना, मुझे भी वही लग रहा था, नहीं चलेगा। एक फल वाला भी, एक बेकरी का ब्रेड बेचने वाला भी हमें क्या कहता है? कहता है भाई साहब आज मेरे से मत लो, आज ताज़ा नहीं है, दूसरी दुकान से जाकर ले लो। उसके लिए, हमारे लिए वो दो सौ रुपया है, सौ रुपया छोटी चीज़ है, लेकिन उस बिजनेस में, वो भी बिजनेसमैन है, उसके लिए वो दो सौ रुपया बड़ी चीज़ होती है। लेकिन उस दिन उसके पास दो चॉइस थी, वो दो सड़े हुए एप्पल नीचे रखकर चार ऊपर सुंदर सुंदर रख के दे सकता था हमें, और दे देता था तो भी हम घर चले जाते लेकर, नीचे जाके देखते कि दो थोड़े से खराब है, हम कहते ठीक है जाओ, दो खराब है तो खराब है, खत्म। लेकिन उस दिन उसने वो नहीं किया। उसने कहा आप मुझसे नहीं लो, ये ना पुराना हो गया, आप दूसरी वाली दुकान से लो। उस दिन उसने धन नहीं कमाया, उसका लॉस हुआ उस दिन, उसने नहीं कमाया। लेकिन उस दिन उसने क्या कमाया? उस दिन उसने क्या कमाया? दुआएं कमाई। उस दिन उसने क्रेडिबिलिटी कमाई। उसके बाद तो हम किसी और की दुकान पर जाएंगे ही नहीं कभी। उस दिन उसने विश्वास कमाया, अगली बार जाके हम उससे रेट पूछेंगे ही नहीं। और फिर ये चीज़ सिर्फ हम अपने तक नहीं रखेंगे, हम पांच लोगों को बताएंगे, पता है हम उस दुकान पे गए थे ना, ऐसा वाला दुकानदार था। सामने वाला कहेगा आज के युग में ऐसा भी दुकानदार मिलता है, क्योंकि अभी थोड़े कम हो गए हैं ना वैसे वाले मिलने, पहले तो बहुत होते थे, पहले तो सारे भी होते थे। और ये सब कुछ हमने अपने तीस चालीस साल के समय में देखा है, बदलते हुए देखा है कि नहीं समय को। लेकिन इस समय कैसा वाला चाहिए, इस समय वैसा वाला वापस चाहिए। तो उस दिन वो व्यक्ति दुआएं कमाता है, धन नहीं कमाता है। लेकिन उसके अगले दिन से सब कौन सी दुकान पे जाएंगे? उसी की दुकान पर जाएंगे। तो ये एक सिद्धांत है, जो धन कमाते हैं वो जरूरी नहीं है कि दुआएं कमाते हैं, लेकिन जो दुआएं कमाते हैं वो धन कमाएंगे या नहीं कमाएंगे? जो दुआएं कमाते हैं वो धन कमाएंगे या नहीं कमाएंगे? कम कमाएंगे, ज्यादा कमाएंगे? अपनी क्षमता से ज्यादा कमाएंगे। माउंट आबू, जहाँ ईश्वरीय विश्वविद्यालय का हेडक्वार्टर है, तो हम एक होटल में प्रोग्राम कर रहे थे, तो अन्न की शुद्धि की बात हो रही थी। तो वहाँ का जो ओनर था होटल का, कहते हमारे होटल में तो हम नॉनवेज भी खिलाते हैं। मैं कहा आपकी चॉइस। तो कहा आपको लगता है हम अपने होटल को वेजिटेरियन कर दें? मैं कहा आपकी चॉइस, आप करो, आपकी चॉइस। तो उसका वो शेफ आ गया वो होटल का, कहते नहीं नहीं सर ऐसे कैसे मतलब आप बात करते हो, सारा हमारा हिल स्टेशन है, सारे आते ही इसी चीज़ों के लिए। बट उस दिन उस व्यक्ति ने कहा नहीं, जो चीज़ अच्छी नहीं हम नहीं बेचेंगे। और उस दिन उसने अपने होटल को वेजिटेरियन कर दिया। चार छः आठ महीने बीत गए। उसके बाद जब मैं अगली बार माउंट आबू गई, मैंने उनको कहा कैसा चल रहा है? कहते नहीं वेजिटेरियन है अभी तक। मैं कहा वेजिटेरियन तो है, बाकी बिजनेस कैसा चल रहा है? तो कहता है एक्चुअली वो नीचे डिप हो गया, क्योंकि वो शहर का टॉप टॉप वाला होटल है। कहते वो एक्चुअली डिप हो गया नीचे, लेकिन डिप होने के बाद वो ऐसे चला गया। पहले डिप हुआ और डिप होने के बाद वो ऐसे चला गया, क्योंकि बहुत लोग होते हैं गुजरात राजस्थान से जिनको ऐसा होटल चाहिए जहाँ नॉनवेज नहीं है। तो अब सारे जो इधर उधर भी जा रहे थे वो सारे यहीं आ रहे हैं। सिद्धांत, आप अपने सिद्धांत पर खड़े रहिए, आप अपने सत्य के लिए, सही के लिए खड़े रहिए। सत्य की नाव हिलती है, डुलती है, लेकिन कभी भी डूबती नहीं है, क्योंकि श्रेष्ठ कर्म का परिणाम है। और फिर भी अगर धन थोड़ा कम हो भी जाए कोई बात नहीं, सबको सेहत दे के धन कमाएंगे तो अपने घर सुकून ही आएगा, अपने घर सेहत ही आएगी, अपने घर दुआएं ही आएंगी। तो धन थोड़ा कम भी आए, लेकिन अगर दुआएं और सुकून आए तो जीवन कैसी हो जाएगी, फिर वो जीवन ऐसे देने वाली हो जाएगी। तो हम क्या बनाते हैं, कैसे कमाते हैं, हमारे साथ जो लोग हैं उनके साथ हम कैसा व्यवहार करते हैं, और जिनके साथ, जिनके लिए हम बिजनेस कर रहे हैं, अपने से पहले उनका सोचना। सारा दिन में सोचना आज दुआएं कैसे कमानी है, सारा दिन में ये नहीं सोचना आज धन कैसे कमाना है, आज दुआएं कैसे कमानी है। धन तो अपने आप आता ही जाएगा। जो दुआएं कमाएंगे वो हमेशा कैसे रहेंगे। और फिर याद रखना, धन तो किसके पास रह जाएगा, धन तो किसके पास रह जाएगा। आजकल तो इतनी मेहनत कर करके इतना धन कमाते हैं और अंत में अपने बच्चों से नाराज कहते हैं मन भी नहीं कर रहा दे के जाने का इनको कुछ भी। ऐसी भी स्थिति आ गई है, मन भी नहीं कर रहा छोड़ के जाने का इनके लिए, लेकिन छोड़ के तो जाना ही है। लेकिन इम्पोर्टेंट है ऐसे कर्म करके कमाना कि वो जो कर्म साथ में जाने वाले हैं वो अपने कैसे होने चाहिए, बिल्कुल सही। और जो सही कर्म से धन कमाता है उसका धन कभी कम नहीं हो सकता, कभी कम हो ही नहीं सकता, क्षमता से ज़्यादा बढ़ेगा। सो धन दुआओं के साथ आए। और अन्न कैसा खाना है, अन्न कैसा खाना है, कैसा कर्म होगा दूसरे के दर्द का अन्न खाना, दूसरे के दर्द को खाना, ये कैसा कर्म होगा फिर, कैसा होगा फिर? तीन महीने करके देखते हैं, एक विजुअलाइज करो ना, कभी देखा है ऐसे वो लेके जाता है, वो कैसे फड़फड़ा रहे होते हैं। इमेजिन उसको देखो और बोलो थोड़ी देर के बाद ये हमारे पेट में जाने वाला है।
कितना फड़फड़ा रही होती है वो चिड़िया, कितना दर्द है, कितना हेल्पलेसनेस है, कितना चीखना है, कितना रोना है, और फिर उसके बाद हिंसा है, और फिर मृत्यु है। ये सब सेहत कैसे दे सकता है किसी को? दे ही नहीं सकता। ये सबसे बड़ी भ्रांति है कि ये सेहत दे सकता है। अगर ऐसा होता तो हॉस्पिटल में जाके देखो कि जो शाकाहारी हैं वही सारे हॉस्पिटल में हैं। ऐसा है जो कुछ है? कुछ भी नहीं है। जो पेट के लिए लाइट होगा वो यहाँ भी लाइट रहेगा, और जो यहाँ लाइट रहेगा वो यहाँ लाइट रहेगा। दोनों का कनेक्शन है। इसलिए जब नवरात्रि होती है, कोई पूजा है, प्रार्थना है, पाठ है, उस दिन हम कैसा खाना खाते हैं? उस दिन हम क्यों खाते हैं सात्विक? क्योंकि हमें लाइट रहना है, हमें शक्तिशाली रहना है। तो कुछ दिन क्यों रहना है वैसा? कुछ दिन क्यों रहना है वैसा? कौन कौन तीन महीने करके देखने के लिए रेडी है? जो नहीं कर रहे अभी, जो अभी नॉनवेज खा रहे हैं, तीन महीने करके देखो, तीन महीने के बाद आपको लगेगा ये मेरी लाइफ का बेस्ट डिसीजन है। बहुत हेवी खाना है वो, हेवी सिर्फ पाचन के लिए नहीं, हेवी एनर्जी में हेवी है वो। उसमें किसी की हाय है, किसी का दर्द है, किसी की नफरत है उसके अंदर। अपने स्वाद के लिए किसी की मृत्यु नहीं की जा सकती है। ऐसा कर्म बहुत नीचे चला जाता है। तो सात्विक अन्न खाएं, और दूसरा, घर में अन्न को प्रसाद की तरह बनाना शुरू करें। अपने परिवार को शक्ति देनी है, घर का शक्ति स्तंभ बनना है, तो परिवार को प्रसाद खिलाना शुरू करें। प्रसाद सिर्फ थोड़ा थोड़ा जो मंदिर से मिलता है वो नहीं, अपने घर के खाने को प्रसाद बनाना शुरू करें। कौन कौन रेडी है करने के लिए ये? बहुत आसान, बहुत आसान। सिर्फ रसोई में परमात्मा के याद के शब्द चलने चाहिए। मंदिर में खाना कैसे बनता है, गुरुद्वारे में लंगर कैसे बनता है, चल रहे हैं, मंत्र चल रहा है, भजन चल रहा है, चल रहा है, रसोई में चल रहा है, एक एक शब्द क्या होता जा रहा है, खाने में जा रहा है। हम घर पे क्यों नहीं कर सकते? ये कर सकते हैं ना। आज जाते ही रसोई में रख देना। और ये ध्यान रखो, जब रसोई में खाना बन रहा है उस टाइम पे घर पे कुछ और न्यूज़ एंड टीवी पे सीरियल और पिक्चर ये नहीं होने चाहिए। बनते समय भी नहीं होनी चाहिए, खाते समय तो नहीं होनी चाहिए, बनते समय भी नहीं होनी चाहिए। क्योंकि जो बनते समय शब्द चले जाते हैं ना, वैसे जैसा अन्न होगा वैसा मन होगा। तो अन्न का बहुत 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 ध्यान रखो, क्योंकि अन्न से सीधा क्या हो रहा है, मन की स्थिति बन रही है। तो कौन रेडी आज रसोई में करने के लिए? प्रसाद बना रहे हैं, बोलो हम प्रसाद बना रहे हैं, ठीक है। और खाते समय नियम बना लें घर पे कि फोन और टीवी किस किस के घर पे ये नियम ऑलरेडी है, फोन और टीवी बंद? अब आज बाकी सब करेंगे। पंद्रह मिनट खाना खाने में लगता है, पंद्रह मिनट। फोन टीवी बंद, किसी के बारे में गॉसिप करना बंद, कोई प्रॉब्लम को डिस्कस करना बंद। खाना खा रहे हैं, उसमें कोई भी नेगेटिव शब्द जाना नहीं चाहिए। ठीक है, रेडी? और लास्ट चीज, सुबह की दिन की शुरुआत, धन अन्न मन। सुबह के दिन की शुरुआत और रात को दिन का अंत फोन के साथ नहीं होना चाहिए। किस किस के साथ फोन साथ में रह के सोता है ऐसे ऐसे जैसे बच्चा सोया अपना? वो फोन, उसका वो इंटरनेट, उसके वो वाइब्रेशन, वो रेडिएशन, ये नींद अच्छी नहीं देता। उसको थोड़ा सा दूर रखो, हो सके तो कमरे में ही नहीं रखो जहाँ सो रहे हैं। और सुबह उठते ही पहले किसको याद करो? पहले उसको गुड मॉर्निंग कर दो, इधर नहीं गुड मॉर्निंग लिखना किसी को। सब करते हैं इसलिए मुझे नहीं करना है, मुझे वो करना है जिससे आत्मा की शक्ति क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है। सब कर रहे हैं तो हम भी सबको सुबह सुबह रिप्लाई कर रहे हैं, सुबह सुबह क्या टाइप करना है ये सब। सुबह सुबह दिन की शुरुआत उसको याद करके, मेडिटेशन करके ध्यान सीखना है। और सुबह सुबह दिन की शुरुआत बैटरी को क्या करना है, चार्ज करना है। इस समय हर रोज हमें सुबह के पंद्रह मिनट अपने आप को देने ही पड़ेंगे। अगर हमें शक्ति स्तंभ बनना है तो हमें शक्ति भरनी ही पड़ेगी। किस किस ने राजयोग नहीं सीखा है, सेंटर पर आकर सीखा नहीं है कभी भी? हाथ उठाओ एक बार, नहीं सीखा है। राजयोग अर्थात उस सर्वशक्तिवान परमात्मा को जिसको हम प्यार से याद करते हैं, उसकी महिमा करते हैं, एक स्टेप और आगे जाना कि उससे कनेक्ट करके उसकी शक्ति को अपने अंदर कैसे भरना, वो है राजयोग। चलो एक मिनट सीधा होकर बैठे साइलेंस में, और आज पक्का करते हैं कुछ बातों को। अपने ध्यान को भ्रिकुटी के बीच लेकर आए, जहां तिलक लगाते हैं। इस शरीर को चलाने वाली शक्ति, मैं आत्मा मेरे हर संकल्प से, हर बोल से, हर कर्म से मेरा भाग्य बनता है। मेरी शक्ति से औरों को शक्ति मिलती है। मेरी शक्ति से घर में सुकून आता है। मैं शक्तिशाली आत्मा हर परिस्थिति में मैं आत्मा शांत, स्थिर, हर सीन कल्याणकारी है, हर सीन में कल्याण है। परिस्थिति को दुआ, हर एक बहुत अच्छा है, हर एक को दुआ। पुरानी बातें खत्म, बीती सो बीती, आज बात को खत्म करते हैं। मैं उनको क्षमा करती हूँ, मैं आज उनसे बात करूँगी। गांठें खत्म, हर एक का शुक्राना। मेरा मन स्वच्छ, पवित्र, बेदाग। सारा दिन अटेंशन, आत्मा की शक्ति बढ़ानी है। अपने परिवार का शक्ति स्तंभ।
कल से तीन दिन एक घंटा मेरा अपने लिए, हर एक ये एक घंटा निकालेगा। एक सहज विधि जो मुझे सदा शक्तिशाली रखकर, स्वस्थ रखकर मेरे रिश्तों को मजबूत बनाती है, क्योंकि मेरे संकल्पों से ही मेरी दुनिया बनती है। एक घंटा मेरा अपने लिए। धन दुआओं के साथ आता है, अन्न परमात्मा की याद में बनता है। मन सवेरे सबसे पहले सर्वशक्तिवान परमात्मा से जुड़ जाता है। मैं आत्मा शुद्ध पवित्र सबको देने वाली आत्मा हूँ। मैं सतयुगी आत्मा हूँ, सबको देने वाली आत्मा हूँ। परिवार का शक्ति स्तंभ बनने के लिए एक घंटा मेरा अपने लिए। आज हम यहाँ से घर तक मौन में चलेंगे। अगले पंद्रह मिनट तक मौन में रहेंगे घर पहुंचने तक। तब जो शक्ति भरी है वो अपनी बन जाएगी। अपने साथ मन में बात करें, किसको क्षमा करना है, किसको दुआ देनी है, कौन सी पुरानी बात फिनिश करनी है। अपने साथ दस पंद्रह मिनट बिताएं। जो अभी अभी भरा है वो अभी अभी उसको धारण करें।